नमस्कार मेरे प्रिय साथियों। साथियों, देखिए आज समाज जिस परिवेश में है, आज जो एक जो हमारी संस्कृति है, जो हमारी एक मूल्य परंपराएँ हैं, जो हमारी एक धरोहर है, जो चली आ रही है वर्षों से, प्राचीन समय से। एक दूसरी बात, कुछ चीज़ें हुई हैं दोस्तों समाज में। देखो, हम हर एक चीज़ों को सही नहीं ठहरा सकते। कुछ मानसिकता, कुछ परिस्थितियाँ प्रतिकूल रही हैं। तो हमारा ये पॉडकास्ट का सीरीज़ है, पॉडकास्ट का दूसरा सीरीज़ है, इसमें हम उन पे चर्चा करेंगे कि क्यों समाज आज ऐसे जड़ता विकृत परिवेश में से गुजर रहा है। क्योंकि देखो, कुछ चीज़ें होती हैं ना, अगर कुछ चीज़ों को आपने सप्रेस करा, दबाया दबाया दबाया, तो अंततः वो विस्फोट हो जाता है, ठीक है। वो बुरी तर, बुरी तरीके से वो बिखर जाएगी और बुरी तरीके से संसार का विनाश का कारण भी बनता है दोस्तों। ये एक इशू रहा है, ठीक है। आप देखेंगे ना कि जैसे भौतिक के नियम के में न्यूटन का प्रथम नियम क्या कहता है, जो कि जड़त्व का नियम है कि दोस्तों कि प्रत्येक क्रिया की विपरीत एवं बराबर प्रतिक्रिया, उसका फार्मूला हम पहले पढ़ते थे, F one two equal to F minus two one, या इधर कर लीजिए F two one equal to F minus one two. तो इस प्रकार के प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत प्रतिक्रिया। देखो, पहले जैसे प्राचीन समय में क्यों आज ये समाज ऐसे तरीका के इन परिस्थितियों में जा रहा है और हमें इसमें जागरूकता लाना होगा। देखो, मैंने इसके लिए बात करा और मैं देखो आज के समय में ना दोस्तों, अब हमें वेस्टर्न कल्चर, वेस्टर्न संस्कृति की भारतीय परिप्रेक्ष्य में, जो भारतीय समाज में और चाइनीज़ परिप्रेक्ष्य में, चीनी समाज में अब उतना मूल्य और महत्ता नहीं रह गया है, ठीक है दोस्तों। कि जैसे ये पहले फ्रेंच सीखते थे लोग, जर्मन सीखते थे, ठीक है, स्पेनिश सीखते थे, ये सारे चीज़ें, ठीक है। अब देखना, अगर आज के समाज में, आज के समाज में देखो उन्नति करना है आपको, आगे जाना है, तो आपको संस्कृत भाषा, चाइनीज़ भाषा, ठीक है। अब पहले आपने हिंदी इंग्लिश तो जान ही लिया है, एक संस्कृत भाषा, एक, एक, एक आपको चाइनीज़ भाषा, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय संबंध ज़्यादा और गहरा होने वाला है, भले कितनों भी विवादों में रहें, किस तरीके के कंट्रोवर्सी क्यों ना रहे, लेकिन चीन के बिना आज जो समस्त विश्व एवं हमारे एशिया में भारत एवं आसपास के जो हमारे दक्षिण एशिया, दक्षिण ईस्ट एशिया जो के देशों की कल्पना नहीं की जा सकती बिना चीनी सहयोग, समर्थन और उनके साथ व्यापार भागीदार, फार्मास्यूटिकल जो फार्मास्यूटिकल है, ठीक है, जो इनमें और जो नए इनोवेशन है, जो नए तकनीकें हैं दोस्तों, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। एक चीज़ देखो, भारतीय परिप्रेक्ष्य में ठीक है, हमने हमारे संविधान को अडॉप्ट किया, संविधान में माना, ठीक है, और उसमें जो 22 जो हमारे जो अनुसूचित भाषा है, जिसमें कि सबसे कम बोली जाने वाली, सबसे कम बोली जाने वाली जैसे संस्कृत भाषा है दोस्तों। देखो एक टाइम में देखो कि हमने क्या बोला शुरू में कि अगर किसी चीज़ों को सप्रेस करोगे तो वो उबाल के साथ एक एक विचारधारा के साथ वो आगे आता है और वो बहुत विकृत फैला सकता है, वो एक तानाशाह की ओर भी ले जा सकता है। तो कहीं ना कहीं ये देखो कि देखो वैदिक जो इरा था, वैदिक पीरियड था, ऋग्वैदिक पीरियड आया, ऋग्वैदिक काल से उत्तर वैदिक काल आया, आफ्टर वैदिक इरा, तो इसमें जिस तरीके से समाज सोसाइटी ग्रो करी गई, प्राचीन समय में क्या हुआ कि देखो एक ब्राह्मणिज्म परंपरा रहा, ब्राह्मणवादी परंपरा रहा। उस ब्राह्मणिज्म परंपरा में क्या होता है दोस्तों कि देखो वहाँ पे एक सप्रेस कर, सप्रेशन करा गया। क्या चीज़ का सप्रेशन? कि जो संस्कृत भाषा है, संस्कृत भाषा जैसे जो धर्म गुरु हैं, जो मुखिया हैं, जो मुख्य वहाँ मुखिया जो राज दरबारों के मुख्यमंत्री हैं, जो राजा के सलाहकार हैं, वही संस्कृत भाषा बोलते थे। और राजघराना में जो राजा हैं, राजा के मुख्य प्रधान सेनापति और ये राजा जो बड़े तबके के जो मुख्य नेतृत्व करता थे, वही संस्कृत बोल सकते थे। बाकी लोगों के लिए, अन्य लोगों के लिए दोस्तों जैसे प्राकृत प्राकृत भाषा बोलते थे, प्राकृत पाल, पाली भाषा बोलते थे, उनको संस्कृत भाषा का इस्तेमाल के क्या थी, पूरी तरीके से मनाही थी दोस्तों। एवं जो महिलाएँ थी, जो फीमेल जो थी, वो जो वैदिक जो सोसाइटी की वैदिक काल की महिलाओं को भी संस्कृत भाषा, क्योंकि वो भले वो राजा की रानियाँ क्यों ना हो, उनको संस्कृत भाषा बोलने का, जानने का, सीखने का कोई अधिकार नहीं था। तो देखो उस टाइम पे क्या हुआ, संस्कृत भाषा का वर्चस्व होता रहा और वो डिस्क्रिमिनेशन का एक हिस्सा रहा। वो क्या करता था, डिस्क्रिमिनेट करता था, ठीक है। तो वो और उस समाज अब आगे बढ़ता है। जब वो समाज आगे बढ़ा तो देखना ये धीरे धीरे ग्रो होता, ग्रो ग्रो होते गया। और पहले जैसे जो राजा थे उसको क्या बोलते थे, राजन, ठीक है, राजन बोलते थे।
राज्ञा, राजन, रड़ियो, जैसे रड़ियो अशोक, ठीक है, ये जैसे ब्राह्मी लिपि में भी आप देखेंगे ब्राह्मी लिपि जैसे था, तो उस तरीके से बढ़ता जाता है। अब ये धीरे धीरे छोटे छोटे एम्पायर होते जाएँगे, फिर वो बहुत बड़े हो जाएँगे, कोई एम्पायर वो आगे जाएगा, जैसे अशोक अशोक ईरा आएगा, मौर्य एम्पायर आएगा, फिर क्या है गुप्त पीरियड आएगा। इसमें देखो ये इस वर्चस्वता को कम करने के लिए एक क्रांति आती है, क्या है, एक इनलाइटनमेंट आता है। इनलाइटनमेंट मतलब एक जागरण, एक उत्थान, एक उत्थान आता है, राइजिंग। तो जिसमें दो महापुरुषों ने महत्वपूर्ण योगदान दिया, एक है महावीर और दूसरा है गौतम बुद्ध। दोनों ने बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण योगदान दिया, क्योंकि उस टाइम के जो एक दबाया गया कि संस्कृत वर्चस्वता था, ब्राह्मणिज्म वर्चस्वता था, जो राज दरबार में, जो सांस्कृतिक जो परंपरा में, उनकी व्यवस्था में, और एक क्षत्रिय के रूप में जैसे सिद्धार्थ, महावीर, ये लोग क्या हैं, क्षत्रिय थे। और ये लोग क्षत्रिय थे तो इनको युद्ध लड़ना था, लड़ाके थे ये लोग, अधिक से अधिक गायों, गाय हो गया, ठीक है, कृषि के लिए ज़मीन, भूमि के लिए राज, टैक्स के लिए जो राजघराने के लिए इन पे, और उस कोष का संचालन कौन करेगा, जो एक ब्राह्मणिज्म जो परंपरा है, ब्राह्मणवादी परंपरा है, वो करेंगे। और क्या है, तो इसी में रिफॉर्म्स की आवश्यकता थी। और ये कुछ जो बहुत ज़्यादा उस टाइम में समस्याएँ विकृत हो गई समाज, तो इनसे व्यथित होकर जैसे कि राज शासन जो गौतम बुद्ध ने, जो महावीर ने क्या करा, अब जो महावीर जैन है, ठीक है, तो ये एक वर्धमान, ये लोग अपने राज पाट को त्याग देते हैं और एक समाज में सुधार के लिए उस ओर आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। जैसे लोग आगे बढ़ते हैं तो उसी ब्राह्मणिज्म परंपरा, ब्राह्मणिज्म कल्चर जो एक डिस्क्रिमिनेशन की, एक शोषण की जो भावना थी, असमानता की बात करता था, उसमें सुधार लाता है। आप देखेंगे ना गौतम बुद्ध क्या है, उनकी भाषा पाली प्राकृत भाषा में पूरी, जो आज भी देखना कि जैसे सारनाथ आप जाइए तो पाली प्राकृत भाषा में बोले पढ़ाई होगा, ठीक है। आप लद्दाख में चले जाइए, ये भारत से ओरिजिनेट होता है बौद्ध धर्म, और ये जाकर अपने साउथ ईस्ट एशिया में, दक्षिण एशिया में जहाँ श्रीलंका हो गया, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया में म्यांमार, थाईलैंड, बर्मा, इंडोनेशिया तरफ चले जाइए, इधर ऊपर जापान चला गया, फिर ए, जो एशिया के ईस्टर्न ईस्ट जो एशिया महाद्वीप है इसमें, ठीक है, चाहे चीन में आप जाइए, लद्दाख क्षेत्रों में, तो ये इस क्षेत्रों में आगे बढ़ जाता है दोस्तों। कौन? बौद्ध धर्म। ये भारत से इसका ओरिजिनेट होता है। जैसे जैन धर्म, जैन धर्म उस तरीके से जैसे सबसे कम अभी माइनॉरिटीज़ में आ गई, जैन धर्म उस तरीके से डेवलप नहीं हो पाई जैसे कि ये अभी जैसे गुजरात में जैसे गिरनार, ये वाला गिरनार क्षेत्र जो दक्षिण राजस्थान के क्षेत्रों में और महाराष्ट्र के नदन उत्तरी महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के देखेंगे तो वेस्टर्न मध्य प्रदेश, पश्चिमी मध्य प्रदेश में। इन क्षेत्रों में कुछ संकुचित रख के रह के रह गया कुछ व्यापारिक वर्गों में, ठीक है। एक व्यापारिक वर्ग समाज की सोसाइटी में, क्योंकि देखो जैन परंपरा में क्या है कि सख्त प्रतिबंध है किस किस चीज़ का, कि जो हिंसा का, हिंसा नहीं कर सकते। जैसे कृषि कार्य भी इसलिए नहीं करा जाता इनके परंपरा में ज़्यादा कह सकते क्योंकि उनसे कृषि कार्य में अनेक ऐसे कार्य होते हैं जिसमें छोटे से छोटे जीव, चींटी, दीमकों की या जीव हत्या हो जाती है। और जबकि जैन परंपरा धर्म पूरी तरीके से ये हिंसा को अपने से आ, अपने धर्म परंपरा या आचार व्यवहार में मान्यता नहीं देता, तो इसलिए ये ज़्यादातर व्यापारिक कार्य में रहते हैं। आज विदेशों में देखेंगे कुछ जैन जो है तो बहुत काफ़ी बड़े घराने रहेंगे, कॉर्पोरेट्स घराने, ठीक है, व्यापारिक घराने में रहेंगे, ठीक है दोस्तों। ये है जैसे श्रेष्ठी वणिक जो प्राचीन समय में कहते थे व्यापारिक, तो इस तरीके के रहेंगे जैन परंपरा में, ठीक है, ये होता है। लेकिन आप ये लोग देखना, एक समाज सुधार के लिए आया, एक सोसाइटी तत्कालीन के लिए, और ये, ये फिर ये लोग प्राकृतिक असमानता की बात को, वो जो सांस्कृतिक जो कल्चर था, था इसमें सुधार के लिए आया। लेकिन अब जैसे आगे बढ़ते जाएँगे बढ़ते जाएँगे और इसमें सभी धर्मों का क्या होता है कि परिवेश दिया जाता है। जैसे आप दक्षिण में चले जाएँगे तो जो लिंगायत परंपरा आएगा बाद में आएगा। अब ये जैसे आएगा, जैसे आगे जाएगा परंपरा, फिर क्या होता है, राइज होता है ये किस चीज़ में कि ये जो महावीर हैं, जो गौतम बुद्ध हैं, ठीक है, तो ये परिव्राजक समुदाय बोलेंगे। परिव्राजक के एक आ, एक समुदाय, एक जैसे कि भिक्षुक हैं, ठीक है, ये सुधार की भावना से जाएँगे। तो ये धीरे धीरे क्या है, जो ब्राह्मणी जो परंपरा है, जो सनातनी परंपरा है, जो सनातनी हिंदू परंपरा है, इसमें देखो डिस्क्रिमिनेशन की बात कर रहा था तत्कालीन समय में संस्कृति कि उसको ये क्या करता है, चैलेंज देता है और स्वयं आगे आ जाता है। तो आज देखना जितने भी मंदिर परंपरा है, आप जितने भी प्राचीन ऐतिहासिक मंदिर जाइए देखेंगे तो वो अधिकतर जैसे गौतम बौद्ध, बौद्ध जी का मंदिर हमारे छत्तीसगढ़ में जैसे हम जाते हैं तो वो उनके हर मंदिरों में आपको फ़ोटो दिखेंगे। महावीर जैन के मंदिर मिलेगा, आप अमरकंटक में चले जाइए, हमारे जैसे यहाँ का अभी ये आप देखते हैं रतनपुर में देखिए तो वहाँ पे जो एक योग मुद्रा में बैठे हैं, पूरे मंदिर के जो पत्थर में जो स्ट्रक्चर बना है वो महावीर जैन है, ठीक है। अधिकतर आप मंदिरों में देखेंगे गौतम बुद्ध का रहेगा, जैन का रहेगा, जितने भी जैसे आप पाली में चले जाइए, ठीक है, जैसे शिव मंदिर है, एक मुख्य मंदिर रहेगा अष्टकूट, जैसे वो ये पूरे तरीके से इनके जो ग्रह दशा, जो राजा बाण वंश, विक्रमादित्य में ये सब के द्वारा द्वारा बनाया भी गया है, ठीक है। तो उसमें एक वो नया अवेयरनेस, नया इनलाइटनमेंट था, ठीक है, नए उत्थान का युग था। अब धीरे धीरे इसमें भी जड़ता आती जाएगी, वो कर जैसे अब देखना इसमें एक प्राकृतिक प्राकृत भाषा या अपनी जो भाषा रहेंगे, जैसे जैन में भी दो समुदाय आ जाएँगे, दिगंबर और श्वेतांबर। श्वेतांबर कपड़े वस्त्र धारण करेंगे, दिगंबर वस्त्र नहीं धारण करेंगे। दिगंबर जैसे जब एक टाइम में अकाल आया उस टाइम में तो वो आ, एक दक्षिण में एक चला गया, ठीक है, और ऊपर में एक नॉर्थ में था। जब दोनों में एक संगम लाया, संगम साहित्य की जो बैठक होता है, ठीक है दोस्तों, भद्रबाहु है, ठीक है, और स्थूल बाहु है, ये दोनों में भद्रबाहु स्थूल बाहु में तो ये होता है। तो दोनों फिर एक दूसरे में जो सामंजस्य नहीं बन पाया, दोनों के ट्रेडिशन अकाल के बाद में काफ़ी विचार बदल गए थे। वैसे ही अब बौद्ध परंपरा में देखेंगे तो वो भी दो में बढ़ जाता है, महा महायान बौद्ध और हीनयान बौद्ध। महायान जो मूर्ति पूजा बौद्ध की इसकी बात करेगा, हीनयान जो निराकार बुद्ध को मानेगा, मूर्ति पूजा का विरोध करेगा। सेम इसी तरीके से आपका श्वेतांबर दिगंबर। अब इसमें अनेक विकृतियाँ आ जाती हैं और ये अपनी भाषा को, अपनी क्षेत्रीय भाषा, अपनी जो लैंग्वेज थी, उन भाषाओं को जिसमें इसका ज़्यादा लोगों तक, समुदाय तक, कल्चर, सांस्कृतिक पहुंच हो पाए, तो इसलिए ये ये आया। अब धीरे धीरे इसने फिर अपना वर्चस्वता दिखाएगा, अपना श्रेष्ठता दिखाएगा और इसमें विकृतियाँ आ जाएंगी, फिर रिफॉर्म्स आएंगे, फिर वो जैसे अब रामानुज आता है तो ये भक्ति परंपरा अब भक्ति आंदोलन के रूप में आएगा, रामानुज आएंगे, ये शास्त्रार्थ करेगा, चार जो पीठों की स्थापना करेगा, ठीक है, शंकर देव जो आएगा, शंकर आएगा। तो ये क्या करते हैं कि इस तरीके से फिर जो कमियां रहीं जो जैन परंपरा में, जो बौद्ध परंपरा में, वो फिर से ये सनातनी हिंदू परंपरा का ये स्थापना करते हैं, शास्त्रार्थ करते हैं, पूरे देश में भ्रमण करते हैं। तो फिर देखना अब क्या आता है, मुस्लिम आक्रांत आएंगे। अब जैसे इस तरीके से हम देखते हैं तो 800-900 बीसी तक हो जाए रहता है, सॉरी सीई तक, सेंचुरी तक कि। तो अब इसमें क्या है, जैसे अब अलग अलग, जैसे पाल डायनेस्टी अपने ईस्टर्न में गौड़ क्षेत्र जिसको बंगाल क्षेत्र को बोलते हैं, दक्षिण में आपके मिलेंगे जैसे पल्लव, चोल, पांड्यास मिलेंगे, ठीक है, इधर मिलेंगे राष्ट्रकूट पश्चिम में, ठीक है, राष्ट्रकूट हो गया, ठीक है, ऐसे करके आप गुजरात में तरफ देखेंगे तो गुर्जर प्रति प्रतिहार हो गया, मालवा गुजरात क्षेत्र करके, ठीक है। जैसे नॉर्थ में जाएंगे तो जैसे कनिष्क और बहुत सारे शासन रहेंगे, ठीक है दोस्तों ना। तो ये क, क, भारत भर में भी रहा, ठीक है, इनके छोटे छोटे क्षेत्र भी रहे, ठीक है, ऐसे करके ना आप कश्मीर में का जो शासक शासक देखेंगे तो इनका सही शासन चला है। अब ये लोग अपने अपने जो कल्चरली या जो कोई जैन धर्म को बढ़ावा देगा, कोई बौद्ध को, कोई ब्राह्मणी परंपरा को, कल्चर को, कोई नए नए उपाधि लेंगे, महाधिराज, राजधिराज, ऐसे विक्रमादित्य, मतलब ऐसे अपने अपने के लिए उपाधि लेंगे, कौन एक ब्राह्मणी परंपरा से, ठीक है, और कितने बौद्ध परंपरा को, जैन धर्म परंपरा को संरक्षण देंगे। इनमें अनेक डाइवर्स पर्सपेक्टिव आता है, इसमें अनेक परिप्रेक्ष्य आएंगे। तो धीरे धीरे ये क्या होगा ना दोस्तों, एक तरीके से मल्टी मल्टी कल्चर होगा। लेकिन छोटे छोटे साम्राज्य होने के बाद ये धीरे धीरे लेकिन फिर भी एक दूसरे से लड़ते, संघर्ष करते, अपनी संस्कृति को बचाते करते ये लोग चलते रहते हैं। अब जब ना मुस्लिम आक्रांता आए दोस्तों, मुस्लिम आक्रांत आए, तो अब जो हम लोग राजा राजन बोला जाता था वो शासक के रूप में हो गया। शासन किसका रहेगा? मुस्लिम एक साम्राज्य शासन के रूप में आएगा, जैसे दिल्ली सल्तनत हो गया, मुगल जो तुगलक होंगे, फिर इसके बाद आगे जैसे बढ़ेगा दिल्ली सल्तनत में, जैसे कि सल्तनत जो काल रहेंगे, ठीक है, तुगलक वंश रहेगा, गुलाम जो डायनेस्टी रहेगी, इसके थ्रू फिर मुगल आएँगे, आगे ये बढ़ते जाएगा तो एक इस्लामिक परंपरा इनका विकास होगा, इस्लामिक कल्चर जैसे उर्दू फारसी का और ज़्यादा बढ़ावा होगा। पहले ही हमारे यहाँ व्यापार होते थे तो फारसी जो फारस के लोग जैसे हमको वो लोग क्या है कि सिंधु नदी था तो फारस में सा को हा उच्चारण करा जाता था। तो जैसे आज हमको हिंदू बोला जाता है तो जो सिंधु नदी के लिए कहते हाँ तो हिंदू बोल दिया जाता था, हिंदू क्षेत्र। तो वो उस टाइम में किसके लिए होता था कि जो उस टाइम के जैसे पंजाब हरियाणा क्षेत्र है और गंगा यमुना के जो दो जो मैदानी क्षेत्र हैं, इसके लिए वो हिंदू उच्चारण करते थे। तो इसी के बाद ये हिंदुस्तान हो गया। जो मुस्लिम शासक आए ये लोग हिंदुस्तान का जैसे अल अल इदरीसी है, ठीक है, ये तो उस टाइप से मुस्लिम जो लेख आए, मुस्लिम जो प्रशस्ति लिखाए गए, पहले भी प्रशस्ति होते थे, प्रशस्ति मतलब अपना प्रशंसा कराना, संस्कृत में प्रशस्ति जैसे प्रयाग प्रशस्ति सब लिखवाया जाता था पूर्व में। तो ये लोग प्रशस्ति लिखवाए गए अपने इसमें, तो एक हिंदुस्तान इस तरीके से वर्ड्स वर्डों का उपयोग होगा। तो ये मुस्लिम आक्रांता जब आएँगे तो ये लोग भी जैसे कि क्या होता है, ये एक धर्म परंपरा को अपना बढ़ाएँगे, अपना कल्चर को बढ़ाएँगे जहाँ से ये ओरिजिनेट हुआ था, ठीक है, अब्राहम कल्चर को। ये लोग अपनी संस्कृति को बढ़ाएँगे और जो उन संस्कृति को नहीं फॉलो करेगा उस पर अधिक कर लगाएँगे, टैक्स लगाएँगे, ठीक है, जैसे जजिया कर, इस तरीके के। फिर अब आगे आएँगे तो देखना, अब जैसे अब मुगल के बाद जैसे ब्रिटिश आता है तो ब्रिटिश क्या करता है, अपने कल्चर अपनी परंपरा को आगे बढ़ाए बढ़ाएगा वो कानून विधियों के द्वारा, जैसे रॉयल्टी का एक धीरे से प्लासी का युद्ध होगा, बक्सर का युद्ध होगा और ये आगे बढ़ेंगे। तो इनको जब राजस्व के साथ प्रशासन का अधिकार मिलेगा, प्रशासन के साथ वो अपना सांस्कृतिक वर्चस्वता, जो white burden white man white burden man मतलब एक श्वेत आदमी का वर्चस्वता को महान बताने के लिए इस तरीके से ये लोग आगे आएँगे। कौन? ये ब्रिटिश लोग। जैसे 1813 के चार्टर एक्ट में फिर ये ईसाई मिशनरीज को और ग्रामीण क्षेत्रों तक और क्षेत्रों तक मिशनरी का प्रचार के लिए अपने सांस्कृतिक और इंग्लिश वर्चस्वता को बढ़ाने के लिए, इंग्लिश शिक्षा पद्धति के लिए, जिसमें पाश्चात्य परंपरा में लोग घूम मिल जाएँगे और हमारे जो क्रांतिकारी जो स्वतंत्रता आंदोलनकारी भी आएँगे वो अनेक तो क्षेत्रीय भाषा, देसी भाषा, मराठा जैसे मराठा जैसे प्रेस में लिखेंगे, बांग्ला ये लोग लिखेंगे, जैसे बंकिम चंद्र चटर्जी हो गए, ये सब लोग, ठीक है, के जैसे केसरी मराठा, जैसे इंग्लिश में लिखेगा बाल गंगाधर तिलक, तो ये लोग लेख प्रलेख करेंगे। और अनेक जैसे पूरे पाश्चात्य कल्चर संस्कृति में इंग्लिश का लेकर उस टाइम के तत्कालीन समाज में तो अंग्रेजी भाषा की ओर उन्मुख होंगे, प्रवृत्त होंगे, ठीक है दोस्तों। तो देखना ये अपनी कल्चरल श्रेष्ठता वर्चस्वता को बढ़ाया कौन, ब्रिटिश। अब ब्रिटिशों से जैसे हमने गुलामी से अपने आज़ादी पाई, तो हमने इन सारे चीज़ों को जो हुआ था, हमारे जो लीडर्स थे और उस टाइम के तत्कालीन इतिहासकार थे, जो हिस्टोरियन थे, जो कल्चरली जिस तरीके से जो संविधान बनना था, तो उसमें भले हाँ हर सारे लैंग्वेज को आप शेड्यूल अनुसूचित भाषा में डाल दिए, क्षेत्रीय भाषा में, स्थानीय भाषा में भी डाले लैंग्वेज को, लेकिन और धीरे धीरे संशोधन के बाद और जो लैंग्वेज को, भाषाओं को डालते गए अनुसूचित भाषा में। लेकिन हमने क्या गलती करा इस टाइम भी, देखो हमने इतिहास में जो गलतियाँ करी थी, किसी चीज़ को सप्रेस करे थे, जैसे प्राचीन समय में संस्कृत वर्चस्व देकर, वर्चस्व देकर जैसे पाली प्राकृत भाषा को शूद्रों नीचे तबकों के लिए उपयोग के लिए, जैसे ये गौतम बुद्ध महावीर जैन पीरियड आया तो ये लोग क्या करेंगे, पाली प्राकृत और अपने जो भाषा रहेंगे कुछ जैसे अवधि क्षेत्रीय भाषा, तो इनको बढ़ावा देंगे और जो संस्कृत भाषा को डोमिनेशन को उसको दबा देंगे, नीचे करेंगे कि जो वर्चस्वता का जो बड़े जो पद के जो राजा महाराजा ब्राह्मणी जो परंपरा बड़े पद में है वो और इन यही लोग उपयोग करते हैं, इस कारण वो अधिक लोगों का समावेशिता इंक्लूसिवनेस लाने के लिए वो इस तरीके से सप्रेस करते हैं। इसलिए नया क्रांति आएगा, फिर रामानुज शंकर के द्वारा भक्ति परंपरा आएगी। ये मुस्लिम आक्रांता के टाइम में फिर ये भक्ति परंपरा आगे जाएगी, ठीक है, आगे बढ़ेगी, 800-900 से सी से शताब्दी से चालू हो जाएगा। ये जब आते हैं 1200 1100 से 1300 1400 में भी, तो जैसे मीरा आएगा, ठीक है, कहाँ मीरा है, शंकर देव, तो ये लोग शंकर देव एक बार पहले है, जैसे कि वल्लभाचार्य हैं, और इस तरीके से एक क्षेत्रीय भाषा में भी आएंगे, जैसे नरसिंह मेहता है, ठीक है। ये इस तरीके से भक्ति परंपरा आगे जाएगी तो एक इसमें एक निराकार निराकार निर्गुण धारा भी चलेगा, जैसे कि कौन, गुरु नानक, जैसे गुरु नानक हो गया, कबीर हो गया, रविदास हो गया, ये लोग एक निर्गुण शाखा, निर्गुण बिना मूर्ति का विरोध करके निर्गुण शाखा परंपरा की पूजा करेंगे। और जैसे कि मीरा हो गई, ठीक है, और अन्य ऐसे रहेंगे, ठीक है, अपने इधर संकीर्तन जो परंपरा में आप देखेंगे तो ये लोग क्या है, सगुण धारा का भी वो लोग करेंगे। तो इस तरीके से भक्ति परंपरा आगे जाएगी। ये लोग मुस्लिम आक्रांता के विरोध, और इसमें मुस्लिम धर्म भी एक सुधार कुरान में एक सूफी आएगा, सूफीवाद आएगा, रहस्यवाद आएगा। ये लोग अपने जो सूफीवाद परंपरा, भाईचारा और एक नया संस्कृति लाएंगे समाज में। तो इस तरीके से समाज, सोसाइटी आगे बढ़ते जाता है, आगे बढ़ते जाता है दोस्तों। और इस अपने आगे बढ़ने की प्रक्रिया में एक तरीके की नया सामाजिक परिदृश्य बनते जाता है। जब संविधान होता है, संविधान बन जाता है छब्बीस जनवरी 1950 को, और जो हमने ब्रिटिशों से जो तरीके से जो गुलामी करी थी तो उनमें अनेक चीज़ों को, और जो हम उस टाइम में जो इशू थे, हमने एक ब्रिटिश परंपरा का ही देखा, प्राचीन परंपरा का नहीं देखा। हमारे जो संविधान निर्माताकार हैं, हिस्टोरियन हैं, इसके कारण भी आज का जो समाज विकृत हुआ, देखना कि उसने देखा ब्रिटिश जैसे परंपरा में, जैसे फ्रांसीसी क्रांति, स्वतंत्रता, समानता, बंधुता हो गया, मौलिक अधिकार हो गया अमेरिकी क्रांति से, इन सारी चीज़ों का तो हमने समावेश कर लिया, अच्छी अच्छी बातों का समावेश कर लिया और एक बैलेंस बनाकर एक फेडरल जो एक्स्ट्रा संघीय भावना तो ले आए संविधान में, लेकिन हमने कहीं ना कहीं जो भाषा एक क्षेत्रीय लैंग्वेज संस्कृति का अवहेलना जो प्राचीन काल से ही चली थी, उसको हम केवल देखो अंग्रेजी और हिंदी में दोनों को लाकर हम इसी परंपरा में चलाते गए चलाते गए। आज भी हमारा कोर्ट का लैंग्वेज देखना अब धीरे धीरे इंग्लिश में हिंदी में हो रहा है। पहले इंग्लिश में ही ये सब चलता है, जो हमारे मूल भाषा, जो कोर्ट कानून कचहरी के जो बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं या विदेश विदेश संबंध है तो अधिकतर रहेगा कि अन्य देशों से, लेकिन हमने नहीं बढ़ाया। आज इसी का फ़ायदा उठाकर एक जैसे विशेष राजनीतिक दल है और अपना हित लाभ लेते हैं और एक पुरानी परंपरा में प्राचीन वर्चस्वता, एक अखंड महा अखंड भारत, महाभारत ऐसी करके एक परंपरा दिखाकर, एक राम राज्य दिखाकर, झूठी मंशा दिखाकर देखना, ये भी अब देखा, इसीलिए हम बोलते हैं एक पुरानी प्राचीन संस्कृति के एक विचारधारा को ला करके क्या करता है। सॉरी दोस्तों, गला सूख गया था। तो ये बढ़ावा देने के लिए नए कल्चर, नए युवा को आप देखना कि हर के मोबाइल में जो शॉर्ट्स, इंस्टाग्राम, जो फेसबुक में वो देखते रहता है दिनों बच्चा यूट्यूब में, तो यही है अखंड भारत, ये, ये बोलेंगे अखंड भारत बनाएँगे। उसको एक्चुअल में पता नहीं है कि क्या हिंदू धर्म है, क्या सनातनी धर्म है, क्या उसकी कल्चर संस्कृति रही है। तो लेकिन देखना, प्रत्येक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया जो सप्रेस आपने पूर्व में करा था, ये उग्र होकर आज आई और ये इतने उग्रता हो गई कि भारत में लोग डिक्टेटरशिप की मांग करते हैं। अभी नया यूए का सर्वे आया है, तो इस तरीके से लोग अपने आप को कि देखो, जैसे कि जर्मन श्रेष्ठता एक झूठी परंपरा वहाँ पे दी गई कि आर्य श्रेष्ठता, वो जो जर्मन है वो संसार में राज करने के लिए आए हैं और वो लोग ही मेन है। और यहूदी जो एक परसेंट के लगभग था, एक अल्पसंख्यक थे, वहाँ पे होलोकास्ट गैस चेम्बर में डालकर शोषण करा गया, मारा गया हिटलर, ठीक है। और उनके जो उसने जो प्रशासन तंत्र बनाया था, जो उसकी सेल पार्टी थी, ठीक है, कि जो जैसे स्टॉर्म ट्रूपर्स जो उसके जो एक उसके जो दल थे, ठीक है, मिलिशिया थी, नागरिक मिलिशिया जो सेना के रूप में कार्य करते थे, ठीक उसी उस, उसी तरह जो फासिस्टवादी है, जो मुसोलिनी की है, फासिस्ट मिलिशिया थी। तो ये एक तरीके से प्रोपेगेंडा, एक सेल पार्टी दल, पहले तो कोशिका दल के रूप में, गुप्त रूप में, गुप्तचर के रूप में कार्य करते रहे, अब ये सारे खुल कर आ गई है। और पुरानी जो सांस्कृतिक परंपरा, कल्चर की एक वर्चस्वता पर, hegemony प्रधानता को स्वयं को लाने के लिए एक अखंड वर्चस्वता, लेकिन एक्चुअल में लोग छुप हैं, विकृत है। पूरे मास सोसाइटी को जितने मास मोबिलाइजेशन किया गया, उतने लोगों को उस बारे में, वास्तविकता के बारे में पता ही नहीं है, ठीक है दोस्तों।
ये पता नहीं है, ये लोग मतलब भूल गए हैं। जैसे आप देखेंगे उत्तर वैदिक पीरियड में, जैसे वैदिक पीरियड में क्या होता है कि जो वर्ण व्यवस्था थी, चार वर्ण थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र करके। तो वैदिक पीरियड में कर्मों के आधार पर बांटा गया था, जैसा आपका कर्म है, जैसा आप कृत्य करोगे। और ये गुण कर्म विभाग सब गीता का एक्चुअल आप पढ़ोगे दोस्तों, वास्तविक गीता में क्या क्या है, गुणों के आधार पर कर्म बांटा गया है, उसी से वर्ण बना है कि आपका जैसा गुण है वैसे ब्राह्मण ही है। आप कोई भी जन्म से नहीं, बाद में उत्तर वैदिक पीरियड में क्या आ जाता है कि जन्म बाई बर्थ है, ये बांट देते हैं कि आप इस जाति के हो, इस शूद्र के हो, वैश्य के हो, तो आप वही काम करोगे। ब्राह्मण हो तो जन्म से ब्राह्मण रहोगे, क्षत्रिय हो तो जन्म से राज क्षत्रिय होगे, जो कि प्री वैदिक काल में, वैदिक काल में नहीं था ये, वो गुण कर्म के वार बांटा था। आपने गीता अच्छे से पढ़ी होगी तो आप देखना कि गुण कर्म विभागशः बोलते हैं, ठीक है, गुणों के कर्म, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति में एक दैवी प्रवृत्ति होती है और एक आसुरी प्रवृत्ति हर समय उसमें रहता है, और उस उस अनुरूप उस जो शक्ति का दैवी शक्ति, आसुरी शक्ति बढ़ेगी तो आसुरी प्रवृत्ति में जाएगा, दैवी शक्ति का जो वर्चस्वता बढ़ेगा तो वो दैवी शक्ति की ओर आगे अग्रसर उन्मुख होगा दोस्तों, ये होता है। लेकिन आ, हमने जो देखा एक परंपरा में शुरू से ही विकृत आ रही थी, और जो हमने न्यूटन के नियम से आपको रिलेट करा कि प्रत्येक क्रिया के विपरीत और बराबर प्रतिक्रिया होती है, आप जितना दबाओगे एक चीज़ों को वो उतना ठीक कुछ समय के बाद उग्रता से आएगा। तो आज के समाज में देखिए दोस्तों, अगर आपको जानना है, समाज को जानना है, अच्छे सोसाइटी, तो आप करिए संस्कृत का अध्ययन करिए, आप एक वचन बहुवचन, द्विवचन बहुवचन का पूरे जानिए, तो के तुम दोनों सारे चीज़ों का आप जानिए, व्याकरण जानिए, तब ना आप संस्कृत काव्यों को सही तरीके से पढ़ोगे तो क्या अर्थ थे निकाल पाओगे। हम जैसे पढ़ते थे रामा रामा और रामाभ्याम, ये है रामे रामे रामा, तो ये इन सारे चीज़ों को समझिए तब जानोगे। आज की डेट में आपको ये भी जाना है चीनी लैंग्वेज, चीनी भाषा को आप अच्छे से जानिए तो चीनी कल्चर संस्कृति किस तरीके से लेके के जा रहे हैं, किस तरीके से शी जिनपिंग को वहाँ पे जैसे हमेशा के लिए जैसे डिक्टेटर ना बोले तो कह ही सकते हैं कि प्रशासकीय डिक्टेटर, ठीक है, किस तरीके से एक ऑटोक्रेसी जो डेमोक्रेसी, ऑटोक्रेसी डेमोक्रेसी का भी भारत के संज्ञा दी जाती रही। तो इन सारे चीज़ों को जानना है आपके टीम में, ठीक है। परंपरा एक जो गवर्नमेंट आई है, जो शासन आई है, अभी के जो राजनीतिक जो पार्टी है एक, और एक जो एक संगठन है जैसे कि विश्व बी एच पी विश्व हिंदू पर जो परिषद है, जो धीरे से जो दबी हुई थी वो इतनी उग्रता से आई, बजरंग दल है, जैसे आर एस एस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संगठन है, आर एस एस है, तो इनके जो गोलवलकर के जो विचारधारा है, ये विचारधारा इस समाज में इतने तरीके से उग्रता से आई और लोगों ने इसको अपना महानता समझकर जिस तरीके से अडॉप्ट करा, एक्सेप्ट करा, लेकिन एक्चुअल में कल्चर से लोग नहीं जान रहे हैं ना। तो ये देखना, वास्तविकता को नहीं जानते हुए भी इतने एक्सेप्ट करा। तो आज समाज को जानने के लिए, सोसाइटी को जानने के लिए सांस्कृतिक परंपरा का शिक्षा भी जानना का अनिवार्य हो गया, ठीक है। साथ में आप अंतर्राष्ट्रीय संबंध, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे आपको चीनी भाषा भी अच्छे से जाननी चाहिए, और हिंदी इंग्लिश तो आप पूर्व में जानते हो। तो इन सारे चीज़ों को कोरिलेट करके आप समझदार बनोगे तभी जो विकृतियाँ हैं, जो गलतियाँ पूर्व में रही, अभी भी रही, उनको जान पाओगे, एक नया समाज सुधार हो जाएगा। हमारा पॉडकास्ट चलाने का औचित्य यही दोस्तों कि हमने जितना ज्ञान अर्जित किया है, जितना जाना है, आप सभी के समक्ष इसको लाएँ और उस अनुभव को आपसे साझा करें। क्योंकि दोस्तों जीवन काल क्या है, जीवन काल एक अवधि, ये क्या है, एक संघर्ष, सहर्ष, क्रम विनाशों का समुच्चय है दोस्तों। जैसे आप देखेंगे आज के जैसे मानसिकता, युद्ध युद्ध हो रहे हैं, रूस यूक्रेन युद्ध हो रहा है, अरब जो इसराइल जो कॉन्फ्लिक्ट है, आप पूरे वैश्विक स्तर पर आप यूएस यूके और ये यमन जो ये वा, वार है जो समुद्री इस तरीके से, तो अस्थिरता, इनस्टेबिलिटी पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में बनी है, न केवल भारत में। और भारत में तो उन्मादी प्रवृत्तियाँ, सांप्रदायिक हिंसा, धार्मिक हिंसा, इथनिक हिंसा, जो जनजातीय हिंसा जैसे मणिपुर में देख लीजिए, सांप्रदायिक हिंसा आप देख लीजिए, और एक विशेष अभी जो एक पुलिस वाले ने एक मुस्लिम धर्म का, जैसे किसी को नमाज पढ़ रहे हैं तो उसको लात मार देना, ठीक है, जैसे एक विशेष प्रकार के कांवड़िया जाएँगे तो भले उसको एक सरकार फूल बरसाती है, इस तरीके से धार्मिक एक क्या है असमानता, भेदभाव का भी एक प्रक्रिया अपनाई जा रही। जिस तरीके के अभी हल्द्वानी इशू देखोगे, अब हिंसा देखेंगे, रानी रोड का हिंसा देखेंगे, नूह हिंसा देखेंगे, ठीक है, बाबरी मस्जिद के जिस तरीके से फैसले आए थे तो एक पक्ष को बढ़ावा देना, जैसे राम मंदिर तो बन गया, मैं भी हिंदू, लेकिन एक तरीके से जो उसमें ट्रस्ट में एक भी कहा गया था कि जो मस्जिद पक्ष को पाँच एकड़ ज़मीन देकर बनाया जाएगा, तो अभी धार्मिक सामंजस्यता, ये समानता का भाव नहीं रह गया। तो आपको सारी चीज़ों को जब जानोगे, तहर में जाओगे, गहराई में जानोगे, सांस्कृतिक परंपरा का एक्चुअल में जानोगे क्या है, तब आपको समझ में आएगी दोस्तों। ये अब झूठे झूठे भावना जो एक अभी जो बहुत से रिटायर हो गए हैं ना दोस्तों, व्हाट्सएप ग्रुप में देखेंगे, जो जिसको रवीश कुमार जी बोलते हैं कि अंकल लोग, ठीक है ना, एन आर आई अंकल लोग, तो वो लोग गलत प्रोपेगेंडा, तो वो कहीं ना कहीं सही भी है दोस्तों कि आप सही चीज़ों को जानिए ना। क्यों यूए के सर्वे में जाके अभी ई यू के सर्वे में जो जाते हैं आप डिक्टेटरशिप चाहिए तानाशाही, क्योंकि लोकतंत्र है जो दोस्तों, लोकतंत्र में सर्वधर्म समावेशी का एक भाव और जो जो गलतियाँ, जो विकृतियाँ रही हैं उसको दूर करते हुए एक समानता लाकर बंधुता, भाईचारा, स्वतंत्रता के साथ कार्य करने होते हैं। सबको सबको अधिकार सुनिश्चित हो, धर्म का भाव रूप के मानने, क्योंकि धर्म व्यक्तिगत मामला है दोस्तों, इसमें किसी राज्य का हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। लेकिन कल्चरल को जिस तरीके से देखना, ये आगे और बढ़ेगी 2024 के बाद, ये ऐसे तरीके से आएगी कि संविधान में संशोधन करके आपको पूरी तरीके से संस्कृत लैंग्वेज और संस्कृत भाषा देखना मिले, तो आपको अभी से जानना इसको चाहिए और हर सर सब चीज़ों को जानना चाहिए। लेकिन एक चीज़ों को दबा के आप ऐसा करो तो फिर क्रांति आएगी ना, नई क्रांति आएगी, नई सोच आएगी, नई विचारधारा आएगी, और वो आपके जो ने जो इस बनाया है, फिर एक ही चीज़ को, एक ही सांस्कृतिक भाषा को आप बढ़ावा दोगे, एक ही परंपरा, एक ही कल्चर, एक हिंदूवादी बनाओगे, तो बाद में फिर सुधार होगा, इनको सप्रेस होगा। क्योंकि पूरे इतिहास से हमको इसी तो जानना है कि जो आपके यहाँ हड़प्पा सभ्यता से किस तरीके से समाज बढ़ी और किस तरीके से वैदिक पीरियड, उत्तर वैदिक काल, फिर ये जो परिव्राजक समुदाय आए, फिर इस तरीके से जो छोटे छोटे चोल ये एम्पायर आए, पाल वंश आए, अहोम वंश आए, किस तरीके से आगे बढ़े, फिर एक मुस्लिम शासक मुस्लिम आक्रांत आए, फिर भारत में ब्रिटिश आए, ब्रिटिश के बाद आज़ादी हुआ। तो जिस तरीके से आप फिर एक रूपता में आप अलग अलग तरीके से लाए हैं, जिसमें डे, डेमोक्रेसी लोकतंत्र को भी सर्वश्रेष्ठ माना जा रहा है आज़ादी के बाद। अब फिर एक एक सनातनी परंपरा की आप बात कर रहे हो, जो कि तो कहीं ना कहीं वो भी शोषणकारी। अब फिर आप शोषणकारी अल्पसंख्यक को दबाओगे माइनॉरिटी, तो फिर ये कहीं ना कहीं प्रतिरोध स्वरूप कुछ समय के बाद आएगा, नया विचारधारा को लोग फॉलो करेंगे और आगे बढ़ेगा और ये नया क्रांति आएगा, देख लेना ये होगा। चलिए दोस्तों, आप सभी का नमस्कार। जागरूक बनते रहिए, समझदार बनते रहिए और इस पॉडकास्ट पे आप अधिक से अधिक विचार करिए, सुनते रहिए। नमस्कार दोस्तों।